गुद मॉर्निंग आज हम रेस के बारे में पढ़ेंगे आरेसी डेस सर वो आरेसी नहीं होता है एबी सीडी होता है काउन बोला अभी बेंच के ओपर खड़ा करके हवाई जहाज बना देंगे गदा करेंगे सर रेस तो एक पिच्चर का नाम है अभी क्लास से भगा देंगे तो चकर गिनी जैसे नास्ते फिरोगे पिच्चर वाली रेस की बात नहीं कर रहे हैं हम आरेसी रेस की बात कर रहे हैं सर यह आरेसी रेस है क्या रेस जो है एक केमपेन है जो उत्तर प्रदेश सरकार उत्तर प प्लास्टिक से मुक्त करने का अभियान है रेस की फुलफारम क्या है आज पहली बार जो है कोई धंक का सबाल पूचे हो रेस की फुलफारम है सर थोड़ा डिटेल में बता देओ दिमाग का जो है डक्कन खोलो और ध्यान से सुनो रेडक्शन मतलब सिंगल यूज प्लास्टिक का इस्तिमाल नहीं करना अवेरनेस मतलब सबको जागरूक होना चाहिए सर्कुलर मतलब प्लास्टिक कचरे का पुनर चक्रन करना चाहिए और इंगेजमेंट मतलब सबको जोड़कर प्लास्टिक के विकल्प एवं पुनर चक्रन इत्याद के विकल्प खोजने चाहिए तर इससे क्या होगा? ऐसा करने से भूत प्रेद भाग जाईए अरे घोचू राम ऐसा करने से उत्तर प्रदेश टिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त बनेगा और वाता वरन हम सब के लिए शुद्ध होगा जलवायू परिवर्तन के दुश्प्रभाव भी कम होंगे समझे कि बनाए हावाई जाई